आज मैं आपको बोनलेस्टिकन बनाने का तरीका बताती हूं के लिए मैं ले रहीं चार्पून बोनलेस्टिकन, एक भरे साइस का प्यास, लसन अद्रकी पेस्ट, टमाटर, हरी मिरच, हरा दनिया, कटा हुआ अद्रक वन टी स्पून लाल मिरच, वन टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून हल्दी, हाफ टी स्पून सुका धनिया, हाफ टी स्पून करश मिरच, और गरम मसाले में दो बरी अलाची, काली मिरच, धाल चिनी, लोंग, तीन छोटियें लाचियें, और छे टेबल स्पून दही के सबसे पहले एक पतीली लें और उसमें ओयल डालें जैसे ही थोड़ा सा ओयल गरम होता है तो उसमें प्यास डाल दें आप देखें जब प्यास जरा सा नरब होता है तो उसमें आप लसन अद्रकी पेस्ट डाल लसन अद्रकी पेस्ट डालने के बाद इसको थोड़ा सा भून दे फिर इसमें बोलने स्टिकन डाल दे चिकन डालने के बाद इसको थोड़ा सा पकने देंगे जब देखेंगे कि चिकन की रंगत थोड़ी बदल जई है वो फिर इसमें हम वासün की चिज़ें डाली'RE हम सबते पहले टोमाटर डालेंगे और को चिकन के साथ 5 मिनद्थ पकने देंगे अब देखें के टमाटर विल्कुल गल गया है अब हम इसमें मसाले डालेंगे सबसे पहले हम इसमें नमक डालेंगे जो के 1 टी स्पूंग मिरच 1 टी स्पूंग अब हम फल्दी डालेंगे जो के 1 टी स्पूंग है और इसके बाद हम करश मिरच डालेंगे जो के वह भी 1 टी स्पूंग करश मिरचों के बाद अब हम सुका देनिया पीसा हुआ डालेंगे जो के 1 टी स्पूंगा गरमसाला डालेंगे जिसमें दो बड़ी अलाची काली मेरच, दाची, लोंग, दो छोटी अलाची अलाची तर मसाला डालने के बाद चिकन को पाज में पकने दो और इसको अच्छी तरा भूंगे के बाद इसमें हम हरी मिर्चें डालेंगे और साथ ही छेट टेवल स्पून दहीं के लिए डाल देंगे हरी मिर्चे और दहीं डालने के बाद आपने इन दोनों को अकठ्छा अच्छी तरा भूंग देना है अच्छी बूलने के बाद इसमें हरा दन्या डाली और साथ ही कटा हुआ अद्रफी डाल अब चिकन तियार है इस पोड़िश में डाली और सर्फ करेंगे कि अच्छी बुल हुआ उद्राइब जोग चाह झाले चाह यहँदाए ti कि अच्छी बूलने को अच्छी बूलने को अच्छी